तो बस आज हम यही मेकअप देखने वाले हैं कि ये मेकअप मैंने कैसे किया है। इसमें आप देख सकते हैं आई आई का कलर कितना प्यारा आया है। आप अपने अकॉर्डिंग कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ग्रीन और येलो कलर का ये शेप दिया है ताकि ये हमारी आइज़ कुछ अलग से दिखे और ये मेकअप आप किसी भी फेस्टिवल में कर सकते हैं। जैसे कि अब अब तो बहुत सारे फेस्टिवल आने वाले हैं। Diwali हुई, Navratri हुई, Durga puja हुआ, आप किसी में भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मेकअप अगर आपको देखना है कैसे मैंने किया है तो वीडियो को स्किप मत करना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। इसमें मैंने कोई हैवी प्रोडक्ट नहीं यूज़ किए हैं, फाउंडेशन मैंने यूज़ नहीं किया है, प्राइमर यूज़ नहीं किया है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने किया है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करती हूँ।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल रूपिका लाइफस्टाइल में। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए टाइटल पढ़ के तो पता ही चल गया होगा कि मैं कौन सी वीडियो आज आपको देने वाली हूँ। तो बस मैं इसी मेकअप का जो अभी मैंने कर रखा है यही मेकअप आपको दिखाने वाली हूँ कि ये मेकअप मैंने कैसे किया है। ये मेकअप खास करके मैंने Durga puja के लिए किया है। आप वैसे आप अपनी मर्ज़ी से आप किसी भी फेस्टिवल पे ये कर सकते हैं, अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। और इसमें कुछ मैंने ऐसा प्रोडक्ट नहीं यूज़ किया, जैसे फाउंडेशन वगैरह नहीं यूज़ किया है, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्त भी इसकी, इस वीडियो को देख के अपना मेकअप कर सकते हैं। तो अगर आपको कोई वीडियो देखनी है, कैसा भी मेकअप देखना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अगर नहीं पसंद आती तो डिसलाइक भी कीजिए। आप अपने अकॉर्डिंग लाइक डिसलाइक कर सकते हैं। और प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि अगर आप मैं कोई कमी कर रही हूँ तो उसमें सुधार मेरे से हो जाएगा। तो प्लीज़ अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कर लीजिए। देर न करते हुए जल्दी वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
सबसे पहले यहाँ पे मैंने गुलाब जल का यूज़ किया जो कि एज ए टोनर यूज़ किया। ये हमारी स्किन को बहुत ही हेल्दी बनाता है, ग्लोई बनाता है। तो इसे आप दिन में एक आध बार तो यूज़ ही कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसे एज ए टोनर यूज़ किया है। और उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ सीरम जो कि गार्नियर का है। आप अपने, आपके पास जो भी सीरम हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये स्टेप भी हमारे फेस के लिए ज़रूरी होता है। इसे अच्छे से ब्लेंड करने के बाद हमें दो मिनट के लिए स्किन को छोड़ना है ऐसी, ताकि वो हमारी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। उसके बाद में ये आपको मॉइस्चराइज़र यूज़ करना है। आप, आप आपके पास जो भी मॉइस्चराइज़र हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने लैक्टोकैलामाइन मॉइस्चराइज़र यूज़ किया, ये काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपके स्किन में डार्क सर्कल वगैरह हैं या फिर पिंपल्स के दाग धब्बे हैं तो धीरे धीरे उसे रिमूव कर देगा। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से लगा लिया है और इसे एक मिनट के लिए हमें छोड़ देना है।
मतलब जो भी आप प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं तो उसे दो मिनट के लिए तो कम से कम छोड़िए ताकि आपके स्किन पे वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। उसके बाद आईब्रो फिल करने के लिए यहाँ पे मैंने एक आईब्रो फिल की पेंसिल ली है, जो कि ये शायद स्विस ब्यूटी की है। मैं भूल गई हूँ, अगर इसे परचेज़ करना चाहते हैं मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ से ले सकते हैं। तो बस उसी तरीके से मैं लगा लगाने के बाद इसमें एक कॉम होती है, उससे आईब्रो को अच्छे से सेट कर लूँगी ताकि कोई सा भी कलर अलग सा ना दिखे, क्योंकि कभी कभी कहाँ क्या होता है कि आईब्रो फिल करने के बाद प्रोडक्ट कहीं कम ज़्यादा लगते हैं। तो बस उसे लगाने के बाद मैं यहाँ पे कंसीलर्स की हेल्प से अपनी आईब्रो को एक शेप दे रही हूँ ताकि जो आईब्रो का की शेप है वो अच्छी आ जाए। और अगर बाई चांस आपकी पेंसिल से थोड़ा सा इधर उधर आपकी ये आईब्रो फिल करने की पेंसिल का कलर चल गया है तो वो अच्छे से मिनिमाइज़ हो जाएगा। तो इसी तरीके से मैं अच्छे से दोनों आईब्रो पे लगा लूँगी। और हाँ, यहाँ पे थोड़ी सी आपको आराम से करना है। अगर आप बिगिनर हैं तो ये मतलब आई मेकअप आपको थोड़ा सा आराम आराम से स्टार्टिंग में करना होगा, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी मतलब आप का सही नहीं होता है तो आप अजीब सा ही दिखिएगा। तो बस इस तरीके से मैंने लगा लिया है। यहाँ पे मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड नहीं किया है, वैसे तो मैंने आगे कर रखा है क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जा रही थी, लेकिन ये आपको अच्छे से समझ आए इसलिए मैंने नहीं किया है। तो बस इस तरीके से लगाने के बाद वही कंसीलर मैं as a eye primer use कर रही हूँ ताकि हमारी वेस्ट क्लीन हो जाए और जो भी मैं कलर यूज़ करूँ यहाँ पे वो अच्छे से कलर आए। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से लगा लिया मैंने और उसे अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। तो पहले मैं प्रोडक्ट को लगा ले रही हूँ, उसके बाद इससे ब्लेंड करूँगी। इस तरीके से आप देख सकते हैं। क्या होता है, वेस्ट क्लीन रहने से सबसे मेन चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है मेकअप के लिए यही होता है, क्योंकि इसी से हम जो भी कलर डाल मतलब लगाते हैं तो वो काफ़ी अच्छा आता है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें करना है। थोड़ी सी यहाँ पे आपको सावधानी रखनी होगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसी वीडियो आप तक आती रहे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने कर लिया। अब यहाँ पे मैं सबसे पहले लूज़ पाउडर ले रही हूँ और उसी से सेट कर रही हूँ ताकि, क्योंकि मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है और यहाँ पे मैं मेकअप सेटिंग स्प्रे नहीं यूज़ करने वाली हूँ, इसलिए मैं थोड़ा सा मैट फिनिश दे रही हूँ। तो बस उसके बाद में यहाँ पे मैंने आई शेडो के लिए सबसे पहले पिंक कलर लिया है, जो कि पूरी आई बेस पे अच्छे से लगा ले रही हूँ ताकि मैं जो कलर चाहती हूँ सारे कलर अच्छे से आएँ। तो और अगर बाई चांस इधर उधर थोड़ा सा पिंक कलर आता भी है तो वो एक अच्छा सा लुक देता है।
साइड साइड से पिंक कलर का लुक ही अलग सा लगता है तो इसलिए मैंने सबसे पहले पिंक कलर यूज़ किया है। और कोई भी प्रोडक्ट आप लगा रहे हैं, कोई भी आई शेडो सब लगा रहे हैं तो उसे मतलब बिल्कुल आपके ब्रश में कम कम पिक ही करने हैं। मतलब ये नहीं है एकदम से आपको पिक करके ज़्यादा लगा लेने हैं, ऐसा आपको नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं कि किस किस तरीके से मैंने इसे ब्लेंड किया है तो आपको इस तरीके से कर लेना। और जो भी यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर लिया है और जो भी आप प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं उसे ये ध्यान में रखना है कि उसे अच्छे से ब्लेंड करना है। आपको आँखों का मेकअप करने में कोई भी जल्दीबाजी नहीं करनी है। अगर आप चाहते हैं कि हमारा आई मेकअप ना फैले तो आप क्या कीजिए, एक टेप लगा लीजिए साइड से। मैं आपको किसी भी वीडियो में दिखा दूँगी आपको कैसे करना होता है। टेप लगाने से क्या होता है ना कि आपका जो आई मेकअप है वो फैलता नहीं है नीचे की साइड में। तो बस इस तरीके से मैं आउट कॉर्नर पे ज़्यादा कलर लगा रही हूँ और उसके बाद उसे ब्लेंड करते हुए इनर कॉर्नर की साइड में आ रही हूँ। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से हमें करना है और ये चीज़ ध्यान में रखना है कि जब भी आप ब्रश में प्रोडक्ट लें उसे पहले ब्लेंड कर लें, तभी दोबारा उसे पिक करें। तो दोनों आँखों में मैं दिखा रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। आपको इसी तरीके से लगाना है। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपने कर रखा है ऑलरेडी तो थैंक यू सो मच कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिक्विड आईलाइनर लिया है जो कि सिल्वर कलर में है। तो इसे मैं एक आँखों पे सेप दे रही हूँ ताकि जहाँ तक मुझे कलर चाहिए दूसरा मैं वहीं तक लगाऊँ। ये खास करके बिगनर्स के लिए बहुत अच्छा टिप है कि आप अगर चाहते हैं मेरा आई शेडो वहीं तक जाए तो कोई लाइट कलर का आप आईलाइनर ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सिल्वर कलर का लाइनर लिया है ये, क्योंकि मैं यहाँ पे गोल्डन कलर यूज़ कर रही हूँ तो सिल्वर कलर गोल्डन कलर से मिनिमाइज़ हो जाएगा। तो बस इस तरीके से मैंने सेव दिया है एक, और उसके बाद इसी पे मैंने, मुझे गोल्डन कलर यूज़ करना है। तो बस आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने किया है, क्योंकि क्या होता है बिगिनर्स है तो ये फैल सकता है। तो आप देख सकते हैं फिर उसके बाद मैंने गोल्डन कलर लिया है एक फ्लैट ब्रश से, उसी पे मैं पहले सबसे पहले लगा रही हूँ जो लाइन मैंने बनाई है उस लाइन के ऊपर और अंदर तक हमें लगाना है, ज़्यादा ऊपर हमें नहीं जाना। आप देख सकते हैं किस तरीके से, मतलब एक टिप ही समझ लीजिए, ये क्या होता है ना, इससे आपका आई साइड ऊपर की साइड में फैलेगा नहीं। जहाँ तक आप चाहते हैं पहले वहाँ तक आप एक लाइन बना लीजिए, उसके बाद आप लगाइए, तो ये फैलने का आपका चांस नहीं रहेगा, क्योंकि आपको पता नहीं है आप ब्लेंड कर रहे हैं तो ऊपर तक चला जा रहा है। तो इसलिए सबसे अच्छी चीज़ है कि अगर आप करना चाहते हैं तो इस तरीके से कर सकते हैं। तो बस फ्लैट ब्रश से मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर लिया है जो कि मैंने अच्छे से लगा लिया। उसके बाद लगाने के बाद आपको ब्लेंड करना है, पहले ये फ्लैट ब्रश से करना है, बस इस तरीके से लगाने के बाद करना है। उसके बाद में यहाँ पे मैंने बीच में थोड़ा सा सिल्वर कलर लिया था, ताकि सिल्वर कलर और गोल्डन कलर के बीच में, ओ सॉरी गोल्डन और ग्रीन कलर के बीच में सिल्वर कलर आने से क्या होता है ना, वो दोनों को अच्छे से एक दूसरे में मिक्स कर देता है, तो मतलब अलग सा कलर नहीं लगता है।
तो यहाँ पे मुझे ग्रीन कलर थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और लगा के इसे ब्लेंड कर लिया है। तो आप देख सकते हैं अलग सा ना लगे, इसके लिए आपको ब्लेंड करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप देख सकते हैं जहाँ जो मैंने लाइन बनाई थी ग्रीस लाइन, वो मतलब दिख नहीं रही है। जैसे कट क्रीज में आई makeup में बनाते हैं उसी तरीके से आपको बनाना है, बट यहाँ पे वो दिख नहीं रही है। उसके बाद में बस यहाँ पे होता है मेरा ऊपर का आई makeup कंप्लीट। उसके बाद में मैं लाइनर यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने स्केच लाइनर यूज़ किया है, आपके पास जो भी हो वो उसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बिगिनर हैं तो ख़ास करके आपको पेंसिल लाइनर ही यूज़ करना है ताकि वो फैले ना। इससे क्या होता है, सबसे पहले अगर आप बिगिनर हैं तो स्केच लाइनर पे ही फोकस ज़्यादा करें। अगर आप एकदम से लिक्विड लाइनर यूज़ करेंगे तो वो फैलने का चांस बहुत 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 ज़्यादा रहता है। उसके बाद मैंने जैसा कि बोला था मैं फाउंडेशन यूज़ नहीं करूँगी, तो बस यहाँ पे मैं बीबी क्रीम यूज़ कर रही हूँ। आप जैसा भी चाहते हैं कलर लाने के लिए, पहले आपको एक कल एक कलर लगाना है, मतलब एक शेड जो भी करें आप बिल्कुल लाइटली करें। अगर आपको थोड़ा सा और लगता है एकदम से प्रोडक्ट आपको नहीं लगाने, क्योंकि हैवी हो जाएंगे तो उसे निकालना मुश्किल हो सकता है, लेकिन लाइट रहेंगे तो आप अपने अकॉर्डिंग उसे बढ़ा सकते हैं। तो बस मैंने बिल्कुल लाइट ही यूज़ किया है यहाँ पे। अगर आपके डार्क सर्कल हैं तो अगर आप दूसरा प्रोडक्ट नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो उसी से आप अपने डार्क सर्कल पे दोबारा से हल्का लगा के और उसे ब्लेंड कर लें। उसके बाद मैं यहाँ पे हाईलाइट पॉइंट पे हाईलाइट करने के लिए यहाँ पे कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं जहाँ पे मुझे हाईलाइट करना है, और कंटूर भी मैं इसी टाइम पे लगा ले रही हूँ। उसके बाद एक साथ मैं ब्लेंड करूँगी और यहाँ पे बिल्कुल लाइट लाइट प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ मैं, क्योंकि फेस्टिवल है, दिन का makeup है, तो प्रोडक्ट ज़्यादा नहीं होने चाहिए क्योंकि वो बहुत गंदे लगते हैं। तो बस इस तरीके से हमें कर लेना है। और उसके बाद जिस जहाँ जहाँ पे मुझे कंटूर करना है वहाँ वहाँ पे मैं कलर लगा के इसे ब्लेंड करूँगी। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले मैं जहाँ पे हाईलाइट कंसीलर लगाया था मैंने उससे ब्लेंड किया और फिर उसी से मैं जहाँ पे कंटूर लगाई हूँ उसे भी ब्लेंड मैंने कर लिया है। उसके बाद लूज़ पाउडर से जहाँ पे मुझे ज़्यादा ऑयल आता है वहाँ पे मैं लगा रही हूँ और उसके बाद इसे मैं पूरा निकाल ही दूँगी। मत बस इसे क्या करना है ना, एक सेट करने के लिए लगाना है। बस एक ब्रश की हेल्प से मैंने इसे सारे जो मैंने लूज़ पाउडर लगाए थे वो निकाल दिए हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी निकाल दिए। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा स्माइल करके ब्लश लगा रही हूँ। ब्लश को लगाने से पहले सबसे पहले हमें स्माइल करना है, उसके बाद हमें लगाना है। आप देख सकते हैं पिंक कलर का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है जहाँ पे आपको, और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेना है जब तक आपका ये अच्छे से ब्लेंड ना हो जाए। एकदम से नहीं लगाना है कि बहुत सारा प्रोडक्ट लिया और लगा दिया, बिल्कुल लाइट हाथों से ही लगाना है। उसके बाद यहाँ पे मैं हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो भी हाइलाइटर हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मतलब दो चीज़ करने के लिए आपको बिल्कुल लाइट ही ब्रश को चलाना है।
बस आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने नोज़ पे अपनी फिंगर का यूज़ किया है। उसके बाद में बस यहाँ पे मैं क्या करूँगी, अब आँखों के नीचे पे जो कलर मैंने ऊपर यूज़ किया है, बस वही कलर नीचे से इनर कॉर्नर की साइड में आना है। मतलब कि आउट कॉर्नर की साइड में हमें ग्रीन करना है, फिर हमें वो सॉरी गोल्डन कलर करना है। तो दोनों को ब्लेंड करते हुए हमें लगाना है ताकि आँखों का कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। अभी आप देखेंगे, आप देख सकते हैं अभी ये कितना प्यारा लग रहा है। बस गोल्डन कलर लेके हमें आउट कॉर्नर की साइड में जाना है इस तरीके से। उसके बाद आप चाहें तो नीचे लाइनर या फिर आप पतला सा या फिर काजल यूज़ कर सकते हैं। बस इस तरीके से लगाने के बाद यहाँ पे मैं लैक्मे का आइकॉनिक काजल यूज़ कर रही हूँ। बिल्कुल लाइट ही लगाऊँगी मैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा डार्क पर नहीं लगाना है मुझे। आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने लगा लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे आई भी लगा सकते हैं, बट मैं यहाँ पे आई नहीं लगाऊँगी। बस उसके बाद में थोड़ा सा इनर कॉर्नर की साइड में मैं यहाँ पे हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ। इससे आपका क्या होगा, आँखों का लुक अलग अच्छा आएगा। और उसके बाद बस यहाँ पे मैं लिक्विड लिपस्टिक लगा रही हूँ, जो कि मैट लिपस्टिक है। अगर आप इसे परचेज करना चाहती हैं, शायद स्वीट्स ब्यूटी की अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो अच्छी आप ले सकते हैं। बस यहाँ पे मैंने ऑरेंज कलर, ऑरेंज नहीं है ये, थोड़ा सा रेड कलर में है तो वही लगा ले रही हूँ, आप देख सकते हैं। बस यहाँ पे हमारा मेकअप होता है लगभग कंप्लीट। बस हमें मस्कारा यूज़ करना है और मस्कारा के लिए मैंने मैबलिन का मस्कारा लिया है। ये वाटर प्रूफ है, स्मच प्रूफ है, काफ़ी अच्छा है। इसका रिव्यू मैंने ऑलरेडी शेयर किया है अपने चैनल पे। तो बस अब मस्कारा यूज़ कर लिया है मैंने, लगा ले रही हूँ। और अगर आप चाहते हैं आई लगाना तो आप लगा सकते हैं, बट अगर आपको पूरे दिन मेकअप रखना है तो आई लगाना थोड़ा सा भारी भारी सी आई लगती हैं, तो वो एक दो घंटे के लिए अच्छी लगती हैं, बट कोई नहीं, मैंने यहाँ पे आपकी मर्ज़ी, अगर आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। बस यहाँ पे मैं मस्कारा यूज़ कर रही हूँ, आप देख सकते हैं, मतलब एक बार लग, एक ही कोट किया है मैंने, काफ़ी अच्छा इसका इफ़ेक्ट आ गया है। तो बस नीचे की साइड में भी मैं मस्कारा ही यूज़ करूँगी। और उसके बाद आप अपनी जो भी नेकलेस, ज्वेलरी जो भी पहनने होंगे, आप अपने अकॉर्डिंग अपने हेयर स्टाइल कर सकती हैं। यहाँ पे बस मेकअप लगभग होता है कंप्लीट और आप देख सकते हैं आँखों का मेकअप काफ़ी अच्छा लग रहा है। ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा लाइट है डे में करना, ये नहीं है, आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से कलर आया है, आँखों का भी मतलब एक अच्छा सा लुक आ गया है। तो आपको अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को अगर अभी नहीं सब्सक्राइब किया है तो कर सकते हैं, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आप तक आ सके।
तो आप देख सकते हैं। और उसके बाद अपनी हेयर स्टाइल कर लीजिए।
तो दोस्तों, आप लोगों ने देख लिया कि मैंने ये मेकअप कैसे किया है। अगर आपको प्लीज़ वीडियो पसंद आई हो, अभी आपने चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो ऐसी वीडियो के लिए प्लीज़ अभी के अभी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसी वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिलती रहे। और ये मेकअप आप अपने अनुसार किसी भी फेस्टिवल पे, Durga puja, Navratri, दीपावली, हर फेस्टिवल पे कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग आई शेडो का कलर चेंज कर लेंगे अपने ड्रेस के तरीके से। तो बस ये वीडियो आज के लिए रही और अगर आपको कोई कमी लगती है या कोई वीडियो देखनी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए। तो चलती हूँ मैं, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।